Hello, welcome back to Pokar Academy. Question number 1A for the winter 2017 paper. Uh, it's a once again a building layout for 3 marks question. तो आप देख सकते हो ये तीसरा पेपर है और तीसरे पेपर में भी लेआउट आपको पूछा गया है, बट यहाँ थोड़ा बहुत डिफरेंट टाइप का लेआउट आपको पूछा गया है। बताता हूँ किस तरह से आप उनको सॉल्व कर सकते हो। पहले तो आपको फिगर देखनी होगी पेपर में, मैं आपको शो करूंगा थोड़ी देर के बाद। वहाँ पे आपको करना क्या है, draw the load distribution diagram, estimate the loads on a typical floor B one one and B one two. Number of storey है आपके पास जी प्लस थ्री, मतलब चार स्टोरी है। फ्लोर टू फ्लोर हाइट है आपके पास तीन point five metre, external wall two fifty M M, internal wall one fifty M M. Imposed load अगर रूफ की बात करें तो वन पॉइंट फाइव है, फ्लोर की बात करें तो फोर है। फ्लोर फिनिशिंग वन पॉइंट फाइव है रूफ पर, और फ्लोर की अगर बात करें, टिपिकल फ्लोर की बात करें तो one kilo newton per metre square है, और मटेरियल जो है वो M twenty N F E four one five आपको दिया गया है। तो देखिए अगर आप बी वन टू को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा जो स्लैब है वहाँ पे आपको करना क्या है, स्लैब वन वे है या टू वे है वो पहले आपको चेक करना है। तो अगर स्लैब वन की हम डायमेंशन की बात करें तो आपको एक तरफ डायमेंशन मिलेगा 3.5 मीटर और सेकंड डायमेंशन आपको मिलेगा 1.5 मीटर। तो अगर बी ट्वेल्व की हम बात करें ना तो load is distributed on B twelve and B thirteen and B fifteen, no load will be on B one. तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है कि अगर मैं इस स्लैब की बात करूं तो ये है हमारा वन वे स्लैब। अगर वन वे स्लैब है तो लोड जो होगा वो आपका एक तरफ जाएगा, मतलब कि कुछ इस तरह से आपको लोड डिस्ट्रीब्यूट मिलेगा। तो बी वन जो सॉरी बी वन जो है वहाँ पे आपको कोई भी लोड डाइवर्ट नहीं होगा इस स्लैब से। बी फिफ्टीन और बी ट्वेल्व के पास ही सब लोड डेवलप होगा। उसी तरह से अगर बात करें बी वन वन की, तो बी वन वन में आपको डायमेंशन मिले हैं फोर पॉइंट फाइव एंड थ्री, तो वो आपको लेस देन टू मिल रहा है, ये रेशियो आपको लेस देन टू मिल रहा है, मतलब आपका जो लोडिंग डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो ट्रेपोजोडियल होगा कुछ इस तरह से। यहाँ से लोड इस तरफ आएगा, इस तरफ कुछ लोडिंग होगा। बी ट्वेल्व फोर्टीन की अगर पूछते हैं बात आपको, और यहाँ पे आपको पूछा है बी वन वन के बारे में, तो बी वन वन को यहाँ से मैंने नोटेड किया है और ये आपके पास फिगर भी है, ये देख सकते हो बी वन वन कहाँ पे है और बी वन टू कहाँ पे है। तो इस तरह से आपको पहले L Y by L X का रेशियो निकालना है। अगर L Y by L X का रेशियो आपको ग्रेटर देन टू मिल रहा है तो मतलब होगा वो वन वे स्लैब, और लेस देन टू मिल रहा है तो ट्रेपोजोइडल हो जाएगा आपका लोडिंग। तो इस हिसाब से आपको लोडिंग पैटर्न ड्रॉ करनी होगी एग्जाम में, जो भी आपको बीम पूछते हैं।